Hello everyone, welcome to our YouTube channel and this is Naveen Rana. दोस्तों, Uttarakhand Uksssc समूह का एग्जाम के लिए हिंदी सीरीज का लेक्चर नंबर 11 आज हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। तो जिसने बाकी के 10 लेक्चर नहीं देखे हैं तो हमारे यूट्यूब के प्लेलिस्ट में जाइए, पहले इन टेन दस लेक्चर को अच्छे से देखिएगा, उसी के बाद इस ग्यारहवें लेक्चर को कंटिन्यू करिए, क्योंकि दोस्तों सारे लेक्चर एक दूसरे लेक्चर्स के साथ लिंक होते हैं। अगर आप इस ग्यारहवें लेक्चर को आज देख रहे हैं और अगर आपने दसवां लेक्चर अच्छे से नहीं देखा है तो आपको ये ग्यारहवां लेक्चर समझ में नहीं आएगा। इसलिए आपको जो है पहले लेक्चर को अच्छे से देखना है, उसी के बाद अगले लेक्चर पे जाना है, ठीक है। तो चलिए आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे तत्पुरुष समास को। तत्पुरुष समास को हम जानेंगे क्या होता है तत्पुरुष समास और ये हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से क्यों इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों हमने छः समास पढ़े हैं। नॉर्मली हम ये छः ही समास पढ़ते हैं, जैसे कि अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास, द्वंद्व समास, द्विगु समास और बहुव्रीहि समास, हम इन्हीं को ही पढ़ते हैं। पर जो तत्पुरुष समास के अंदर भी कुछ भेद होते हैं दोस्तों, यहाँ से जो है अब एग्जाम में क्वेश्चन बनने बन रहे हैं ज़्यादातर, ठीक है। तो इसलिए हमें ये तत्पुरुष समास को पढ़ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है। तो चलिए दोस्तों तत्पुरुष समास को जानते हैं, पहले इसकी डेफिनेशन को समझते हैं। तत्पुरुष समास, जिस समास में दूसरा पद प्रधान हो, ठीक है, ये चीज़ तो हमें पता है, दूसरा पद प्रधान हो। लेक्चर नंबर टेन में हमने इसको अच्छे से समझा था, प्रधान पद क्या होता है, ठीक है। और समास करने पर विभक्ति कारक चिन्ह का लोप हो जाता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। तो यहाँ से आपको एक चीज़ तो क्लियर हो गई होगी कि जिस समास में दूसरा पद प्रधान हो, ये तो आपको समझ आ गया, पर यह समझ में नहीं आ रहा कि समास करने पर विभक्ति कारक चिन्ह का लोप हो जाता है, उसे तत्पुरुष समास कहते हैं। तो यही यहाँ पे सबसे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, ये यही है, कारक चिन्ह का लोप हो जाए। यही आपको पता करना है कि कारक चिन्ह होते क्या हैं और इनका लोप कैसे होता है, यही हमने इस लेक्चर में समझना है। और अगर आपको ये समझ में आ गया तो आपको तत्पुरुष समास जो है बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो चलिए जानते हैं, सबसे पहले हम बात करते हैं तत्पुरुष समास जो है ये छह प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो अब हम एक एक करके इनको समझते हैं। तो उससे पहले समझने के लिए हमें जो है कारक को समझना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हमें कारक चिन्ह जो हमें पता होने चाहिए उन्हीं का लोप होने के कारण ही तो तत्पुरुष समास बनता है, ठीक है। तो चलते हैं हम कारक को समझने के लिए। दोस्तों कारक का हम स्पेशल एक लेक्चर लेंगे, तो आज आपको यहाँ पे कारक देखने को मिल रहे हैं, इनको आप समझे। जब हम कारक लेक्चर लेंगे वहाँ पे आपको बहुत ईजी होगा समझने के लिए। तो चलिए कारक को मैं यहाँ पे समझाने की कोशिश करता हूँ। तो सबसे पहले हम कारक की जो डेफिनेशन को समझते हैं। कारक का अर्थ क्या होता है? क्रिया को करने वाला, यानी कि अर्थात क्रिया को पूरी करने में किसी न किसी की भूमिका तो होती है, उसको निभाने या यानी अर्थपूर्ण बनाने वाला जो होता है वही क्रिया, वही जो है कारक होता है। मतलब एक प्रकार से बात यह हो रही है, यहाँ पे मैं दूसरे शब्दों में बोलूँ अगर समझ नहीं आया, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में क्रिया तथा वाक्य के अन्य शब्दों के साथ संबंध का पता चलता है उसे कारक कहते हैं। अभी भी समझ नहीं आया तो ये देखो, ये मैं जो एग्जाम्पल बता रहा हूँ इससे आपको क्लियर होने वाला है, ठीक है। चलिए इस एग्जाम्पल को देखिए, मैंने लिखा राम ने दोस्तों समझना तो पड़ेगा ही, ठीक है, समझते हुए चलो, ठीक है, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राम ने रावण को बाण से मारा, क्या लिखा मैंने, बाण से मारा, ये मैंने एक एग्जाम्पल लिख दिया, ठीक है। अब आप इसमें देखेंगे ये राम कौन है, राम है यहाँ पे एक कर्ता, मतलब काम को करने वाला। क्या काम हो रहा है, काम क्या हो रहा है इसमें, मारा गया, ठीक है, मारने का काम हो रहा, मारा, किसको मारा, रावण को, ठीक है। तो ये जिसको ये कर्म यहाँ पे जो है ये कर्ता हो गया, इसमें क्या हो रहा है, ये क्या हो रहा, क्रिया हो रही, इसमें क्रिया क्या हो रही, मारा, ठीक है। अब ये कर्ता हो गया है राम, ये क्रिया होगी, और इस क्रिया का जिस पे प्रभाव पड़ रहा है, किस पे पड़ रहा है, रावण पे, ये कर्म होता है। जिसमें क्रिया का प्रभाव पड़ता है वो कर्म होता है। तो ये चीज़ तो क्लियर है, ठीक है। चलो अगर अब आपको मैं बताता हूँ कारक क्या है, जो इनको इनके आपस में जो संबंध बताए, इनमें जैसे ये कार करता है, ये कर्म है, ये क्रिया है, इनको जो कनेक्ट करते हैं वो कारक होते हैं। कौन कौन इनको कनेक्ट कर रहा है, ने इनको कनेक्ट कर रहा है, को यहाँ पे कनेक्ट कर रहा है, से यहाँ पे कनेक्ट कर रहा है। अगर ये ना हो, अगर ने ना हो, यहाँ पे को ना हो, यहाँ पे से ना हो, तब हम इसको कैसे पढ़ेंगे, राम रावण मारा, राम रावण बाण मारा। समझ आ रहा है कुछ नहीं? अगर हमने यहाँ पे ने लगाया तो आपको पता चल रहा है यहाँ पे कर्ता कौन है, राम ने काम को करने वाला, तभी तो आपको पता चला ये कर्ता है। इस ने ने आपको बताया, राम ने रावण को, को ने क्या बताया कि इसको मारा गया, कर्म को बताने के लिए इस को ने काम करा, और बाण से मारा, किस चीज से मारा, बाण से मारा, इस चीज को बताने के लिए इस से ने काम किया। तो ये जो यहाँ पे ने, को, से, यही कारक है, यही कारक चिन्ह है दोस्तों, ठीक है। अब आपको क्लियर हो गया। आगे देखो, यहाँ पे मैंने एक और चीज़ बताई है, कारक के आठ भेद होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं कारक? आठ प्रकार के होते हैं, आठ भेद होते हैं कारक के, इनको हमने समझना है, ठीक है। चलो अब आपको समझ आ गया होगा कि कारक होते क्या हैं, ठीक है। जो क्या कर रहा है, इनको जोड़ने का काम कर रहे हैं, संबंध बनाने का काम कर रहा है एक प्रकार के वाक्य में, ठीक है। अब यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, बस आपको ये चिन्ह याद रखने हैं बस, और कुछ भी नहीं करना। अगर आपको ये चिन्ह याद हो गए तो आप इजीली जो है आंसर निकाल सकेंगे। देखो क्या करना है इसमें, देखो कर्ता, कर्ता जब भी आपको कर्ता है उसमें नहीं आएगा, ठीक है। कर्ता ने, क्रिया को करने वाला, ठीक है। कर्ता कौन होता है? क्रिया को करने वाला, उसमें जो चिन्ह आएगा उसमें ने चिन्ह आएगा। अभी आप सिर्फ इतना याद रख लो, आगे आपको सब समझ आने वाला है। अपने सिर्फ दस मिनट और दीजिएगा, आपको सारा क्लियर हो जाएगा, कोई भी डाउट नहीं रहने वाला कारक में, ठीक है। चलो कारक समझ आ गए तो तत्पुरुष समास आपको इजीली क्लियर हो जाएगा। कारक है यहाँ पे कर्ता, विभक्ति चिन्ह है ने, कर्ता के साथ हमेशा ने लगा हुआ रहेगा, ठीक है। कर्ता ने, कर्ता ये है क्रिया को करने वाला। कर्म को, कर्म के साथ हमेशा को चिन्ह आएगा, को विभक्ति चिन्ह आएगा, ठीक है। जिस पर क्रिया जिस पर क्रिया पड़े, मतलब जिसमें जो है क्रिया का प्रभाव पड़े, ठीक है। जैसे रावण पर पड़ रहा था ना क्रिया का, मारा, राम ने रावण को बाण से मारा, तो मारा जो है किसको मारा गया, रावण को मारा गया बाण से, तो रावण पे प्रभाव पड़ रहा है, तो रावण यहाँ पे कर्म है, समझ रहे हो। तो यहाँ पे को क्या है, विभक्ति चिन्ह है। उसके बाद आता है कर्ण, कर्ण से के द्वारा, कर्ण के साथ आपको से के द्वारा याद रखना है। संप्रदान कारक को के लिए, अपादान से, संबंध कारक का के की रा रे री, अधिकरण में पर संबोधन ही अरे। मतलब यहाँ पे आप कर्ण की बात करें तो कर्ण क्या होता है, से के द्वारा। जब आप ऐसे बोलेंगे ना कि से के द्वारा, जिस साधन से किया जा रहा है, किससे किया जा रहा है, मतलब किससे मारा गया है, और बाण से मारा गया, तो ये से जब आएगा तो वहाँ पे वो चीज़ कर्ण हो जाएगी। संप्रदान क्या होता है, के लिए, जिसके लिए क्रिया हो रही हो उसके लिए। अपादान क्या हो गया, जब वो पृथक अलग हो रही हो, जहाँ से अलग होने का भाव होता है। जैसे मैंने बोल दिया पेड़ से पत्ता गिरा, जब पेड़ से पत्ता गिरा तो वो क्या हो रहा है, यहाँ से एक अलग हो रहा है, तो अलग होने का जब भाव आता है उसको बोलते हैं क्या, अपादान कारक, समझ रहे हो। आपको बस अभी ये याद रखने, आगे आपको सब क्लियर होने वाले हैं, आप देखते रहो बस, ठीक है। ये सब आपको रखना, अधिकरण के साथ आपको मे परे दिखा, संबोधन हे अरे आपको दिखेगा, ठीक है। तो अब मैं इनको आगे आपको समझाने वाले, यहाँ देखो सबसे पहले आ रहा है कर्ता कारक। पहला कारक कौन सा है, कर्ता कारक। यहाँ पे देखो ये आठ कारक है, यहाँ पे देखे कर्ता ने, कर्म को, कर्ण से के द्वारा, संप्रदान को के लिए, अपादान कारक से, संबंध का के की रा रे री, अधिकरण में पर संबोधन ही अरे। ये आपको याद होने चाहिए ऐसे इस तरीके से, ठीक है। पढ़ा भी होगा आपने बचपन में, ये कारक चिन्ह होते हैं, ठीक है। बस आपको ये याद रखना, कर्ता के साथ ने आता है, कर्म के साथ को आता है, कर्ण के साथ से और के द्वारा, और ये भी आपको पता होना चाहिए। आगे देखो यहाँ से आपको क्लियर होने वाला है। कर्ता, पहला वाला कारक को हम कर रहे हैं, कर्ता कारक होता है। कर्ता का अर्थ होता है काम करने वाला, ठीक है। संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में क्रिया करने वाला का बोध हो उसे कर्ता कारक कहते हैं। मतलब जो काम क्रिया को करने वाला, कोई काम है उस काम को जो करने वाला होता है उसको कर्ता कहते हैं, समझे। जैसे पिताजी ने खाना खाया, पिताजी ने खाना खाया, तो पिताजी खाना कौन खा रहे हैं यहाँ पे, पिताजी, तो पिताजी इसमें कर्ता हो गए, पर इसके साथ क्या लगा है, कारक का चिन्ह क्या है, ने लगा है। ये आपको क्लियर हो गया। मतलब जिसके साथ ने चिन्ह लगा होगा वहां आपको कर्ता मिलेगा मिलेगा, समझ रहे हो। जैसे आपने देखा यही तो है, कर्ता ने, ने आ रहा है ना इसके साथ, तो आपको क्लियर हो गया होगा कि ये कौन सा कारक है, कर्ता कारक है, समझ रहे हो। कर्ता कारक यहाँ पे लगा, पिताजी ने खाना खाया। अगर आपके पास ऐसा सेंटेंस आ जाएगा पिताजी ने खाना खाया, तो आपको बोला जाएगा इसमें कौन सा कारक है, तो आप क्या बोलेंगे, कर्ता।
समझ रहे हो? तो ये आपको क्लियर हो जाएगा, ये इस तरीके से हो जाएगा, क्योंकि इसमें ने विभक्ति चिन्ह लगा हुआ, ये आपको पकड़ना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, दूसरा आता है कर्म कारक। कर्म कारक क्या होता है? संज्ञा या सर्वनाम के द्वारा क्रिया का फल या प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे कर्म कारक कहते हैं। मतलब जो क्रिया हो रही है उसका जो प्रभाव जिस पर पड़ता है उसको कर्म कारक कहते हैं, ठीक है। देखो जैसे कि अध्यापक ने छात्रों को पढ़ाया, अब पढ़ाया गया किसको? पढ़ाया किसने? अध्यापक ने। क्या किया? पढ़ाया। और पढ़ाया जब गया तो उसका प्रभाव किस पर पड़ा? छात्रों पे पड़ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ रहा? को आ रहा है। तो जब आपको को चिन्ह विभक्ति चिन्ह मिलेगा तो वो आपको समझ जाना है कर्म क्रिया हो रही है, ठीक है, उसमें कर्म कारक हो रहा है। क्योंकि जब आप को बोलेंगे तो उससे आपको क्या पता चलेगा, ये जो है किसी दूसरे पर इसका प्रभाव पड़ रहा है, समझ रहे हो। तो यहाँ से आपको क्लियर हो गया। कर्म के साथ आपको क्या देखने को मिलेगा? को विभक्ति चिन्ह आपको देखने को मिलेगी। कर्ता के साथ आपको क्या मिलेगा? ने आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। कर्ता ने, कर्म को, इस तरीके से आपको याद रखना है। आगे देखो क्वेश्चन आपको कैसे निकलेंगे सब हम देखेंगे। करण की बात करते हैं। करण कार्य क्या होता है? जिसकी सहायता से कोई कार्य हो या संज्ञा या सर्वनाम शब्द करण का कारक हो। मतलब जिसकी सहायता से कोई कार्य हो रहा है, जिसकी सहायता से, जब आप किसी सहायता से करते हैं तो आप उसके से लगाते हैं या के द्वारा लगाते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए, बड़ाई ने आरी से लकड़ी काटी। अब लकड़ी तो इसने काटी, पर किससे? आरी से, ये आ रहा से। मतलब जब भी आपको करण मिलेगा वहाँ पे आपको से देखने को मिलेगा, समझ रहे हो। जब आपको वहाँ पे से देखने को मिलेगा तो आप समझ जाना ये करण कारक है, क्लियर है। से या के द्वारा, जैसे कंस कृष्ण के द्वारा मारा गया, किसके द्वारा मारा गया ये? कृष्ण के द्वारा। तो क्या है इसमें, मतलब किसकी सहायता से कार्य किया। जब किसी सहायता से कार्य किया जा रहा है तो आपके दिमाग में आना चाहिए के द्वारा या से उसमें लगा हुआ होगा और ये करण कारक हो जाएगा, ठीक है। अभी आप बस इसको समझना है, आपको याद नहीं हो रहा कोई दिक्कत नहीं, आपको सिर्फ समझना है जो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। आगे बढ़ो, सारी चीज़ें खुद ही क्लियर होगी। संप्रदान कारक देखो, संप्रदान का शाब्दिक अर्थ होता है देना। क्या होता है? देना। जिसके लिए कोई कार्य किया जाए या जिसे कुछ दिया जाए, बस वही संप्रदान कारक हो रहा है। मतलब क्या, ध्यान से समझो, जिसके लिए कोई कार्य किया जाए या जिसको कुछ दिया जाए तब संप्रदान कारक हो रहा है। देखो देना इसका अर्थ हो रहा है, संप्रदान मतलब आप सीधे सीधे दिया जा रहा है किसमें। आयुष ने रोहन को पुस्तक दी, तो जब आप देते हैं तो आप को विभक्ति चिन्ह लगाएंगे वहां पे। महिला ने भूखे को भोजन दिया तो को आ रहा है, तो बस आपको क्लियर होना चाहिए जब को को आपको देखने को मिलेगा और देने वाला काम हो रहा हो। देखो को तो पहले भी था, को तो यहाँ पे भी था, यहाँ पे भी था, दूसरे कर्म कारक में भी को था, पर यहाँ पे वाला को का मतलब क्या था कि क्रिया का फल जिस पर प्रभाव पड़ रहा था। माँ ने देखो अध्यापक ने छात्रों को पढ़ाया, तो इसमें प्रभाव जिस पे पड़ रहा था वो कर्म हो रहा था। पर यहाँ पे आप क्या हो रहा है, जब किसी को दिया जा रहा है, कुछ चीज़ दिया जा रहा है या जिसे कुछ दिया जा रहा है या जि, जिसके लिए कुछ कार्य किया जा रहा है, तब संप्रदान कारक होगा। तो जैसे महिला ने भूखे को भोजन दिया, तो यहाँ पे को विभक्ति चिन्ह आ रहा है, ये आपको क्लियर हो रहा है। आगे बढ़ो, सिर्फ देखते रहो, कोई दिक्कत नहीं, अगर याद करने की कोई जरूरत नहीं, आपको सिर्फ समझना है, ठीक है। अपादान कारक देखो, अपादान कारक क्या हो रहा है, संज्ञा या सर्वनाम के जिस रूप में अलग होने का भाव हो, प्रकट हो, वो अपादान कारक होता है। अपादान मतलब अलग होने का भाव जिसमें हो रहा है उसको अपादान कहते हैं। जिसे चिड़िया पेड़ से उड़ गई, तो ये पेड़ में बैठी थी चिड़िया, अब उड़ गई तो पेड़ से अलग हो गई, तो आपको क्लियर होना चाहिए क्या अपादान है। तो इसमें भी क्या आता है, से, से आपको देखने को मिल रहा है, से, वहाँ से अलग होगी या पर आपको मिलेगी, पर भी लगा रहता है, ठीक है, अपादान में। तो ये चिन्ह मैंने सारे यहाँ बताए हैं, तो ये आपको डायरेक्ट याद रखने हैं, सीधे ये आपको ये रट देने इनको बस। जैसे आपने देखा अपादान में मैंने क्या बताया, से, से याद रखना अपादान के साथ, ठीक है ना। तो आपको ये याद रखने, ये आपको याद हो गए तो बस आपको काम हो जाएगा। आगे देखो, ठीक है, ये देखो जब हम कारक पढ़ेंगे तब भी हमने इसको फिर से समझना है वहाँ पे। अभी आप जो है ये आप तत्पुरुष समास के लिए आप इनको इतना आप समझो जितना मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। ये देखो क्या हो रहा, अलग होने का भाव, जैसे पहाड़ों से झरना बहा, तो ये झरना था वहाँ से बहा तो वो वहाँ से अलग हो रहा है, ठीक है ना। तो वैसी जो ये हो रहा है, समझ रहे, जैसे यहाँ पेड़ से पत्ता गिरा तो पत्ता पेड़ से अलग हो रहा है, तो ये अपादान कारक होगा। आप समझ जाएंगे इस ऐसे अगर आपको कोई सेंटेंस दिया जाएगा। आगे देखो अभी संबंध कारक क्या होता है। संबंध कारक होता है संज्ञा के जिस रूप से किसी वस्तु का दूसरी वस्तु से संबंध प्रकट होता है वो संबंध कहते हैं। ये तो बहुत सिंपल हो गया। संबंध का मतलब है जैसे मैंने कुछ भी बोल दिया, मैंने एग्जाम्पल के लिए बोल दिया मेरे चाचा का लड़का, तो मेरे चाचा का लड़का, तो किस प्रकार से संबंध हो रहा है, का मतलब किसका लड़का, मेरे चाचा का, तो संबंध इसमें बताया जा रहा है, समझ रहे हो। या मेरा कंप्यूटर है, तो आपको ये कंप्यूटर और आप में ये संबंध बताया गया है कि ये कंप्यूटर जो आपका है, वह नेहा का घर है। अब इस नेहा और घर में बीच में क्या है, एक संबंध बताया गया, ये घर जो है नेहा का है, तो ये संबंध कारक हो जाएगा, समझ रहे हो आप। आगे बढ़ते हैं, छः हो गए। सातवां देखो अधिकरण कारक होता है। अधिकरण कारक क्या होता है, संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप से क्रिया के आधार या उसके होने के स्थान पर का समय का बोध होता है उसे अधिकरण कहते हैं। क्या बोला देखो, डाल पर तोता बैठा, बच्चे कक्षा में बैठे, नहीं समझ आया, देखो क्या बोल रहे, एक बार फिर से समझो। संज्ञा सर्वनाम के जिस रूप में क्रिया के आधार या उसके होने के स्थान का आधार या उसके होने के स्थान का समय का बोध होता है वही अधिकरण होता है। मतलब जब आपको लगे कि मतलब कोई टाइम बता रहा है, जैसे अर्जुन रथ पर बैठा, चोर घर पे, तो उस स्थान की बात हो रही जहाँ पे काम हो रहा है ना, क्रिया जो हो रही है उस क्रिया का जो स्थान है, क्रिया का स्थान बता रहा है, मतलब एक प्रकार से, ठीक है, जो क्रिया हो रही है उसका स्थान। तो क्या क्रिया हो रही है, देखो बच्चे कक्षा में बैठे हैं, तो ये बच्चे जो अभी क्रिया कर रहे हैं, बैठने वाली क्रिया कर रही हैं, बैठे हैं ना वो, तो कहाँ बैठे हैं, उनकी जगह बता रही कक्षा में, समझ रहे हो। अब तोता जो है बैठे हैं, तो तोता वहाँ पे बैठ के बैठे हैं, वो क्रिया एक प्रकार की हो रही है, पर वो कहाँ बैठे हैं, डाल में बैठे हैं, समझ रहे हो। तो उनकी एक पोजीशन बताई जाएगी, वो अधिकरण कारक हो जाएगा, समझ रहे हैं आप। संबोधन कारक की बात करते हैं, संबोधन लास्ट है, ये ईजी है। इसमें क्या है, शब्द का जिस रूप से किसी को बुलाने पुकारने का भाव प्रकट होता है। जब आप किसी को पुकारते हैं हे अरे, है ना, तो यही संबोधन है। जैसे देख, अरे बबीता इधर आओ, हे ईश्वर सबकी रक्षा करो, इस तरीके से जो है आप बोलते हैं, तो ये संबोधन जब आप किसी को करते हैं वो संबोधन कारक होता है। तो इस तरीके से हमारे जो है आठ कारक पूरे के पूरे कंप्लीट होते हैं। तो जिसमें हे अरे आप करते हैं वो संबोधन कारक हो गया। जिसमें आपको लगे क्रिया हो रही है, उस क्रिया के जो स्थान बताने का समय का बोध हो रहा है उस समय पे, जब ये बैठे हैं कक्षा में बैठे हैं बच्चे, बैठे बच्चे जो है बैठे हैं कहाँ, कक्षा में, ये बताया गया। तोता जो है बैठा कहाँ, डाल पे। तो इस तरीके से जो बताया जा रहा है इनका स्थान वो हो जाएगा अधिकरण कारक। ठीक इसी तरह हमने संबंध कारक आपको बताया, जब दो लोगों के बीच में संबंध बताया जा रहा है, जैसे यह मेरा कंप्यूटर, तो मेरे और कंप्यूटर के बीच में संबंध बताया गया, ये मेरा है। अपादान कारक में क्या बताया मैंने, अलग होने की क्रिया, जैसे जो है चिड़िया पेड़ से उड़ गई तो पेड़ और चिड़िया अलग होगी तो अपादान कारक हो गया। इसी तरीके संप्रदान में क्या बोला था जब मैंने कि इसका अर्थ होता है कुछ देना, जब आप किसी को कुछ देते हैं या किसी के लिए कुछ काम करते हैं, तो जैसे महिला ने भूखे को भोजन दिया तो को इसमें विभक्ति चिन्ह आ रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से हमने सारे जान लिए हैं। बस अब आपको क्या करना है ये याद रखने, कर्ता ने, कर्ता वाले में ने आएगा, कर्म वाले में को आ रहा था, कर्ण में से के द्वारा आ रहा था, ये सारे विभक्ति चिन्ह आपको याद रखने हैं, ठीक हो गया। तो अब आपका जो है कारक वाला टॉपिक भी लगभग आपको यहीं पे क्लियर हो गया। अब हम आते हैं तत्पुरुष समास, छह प्रकार के होते हैं। अब आते हैं तत्पुरुष। अब आपको अब हम बात करते हैं तत्पुरुष समास की, ठीक है। अब आपको जो है कारक क्लियर हो गए हैं। अब हम देखते हैं तत्पुरुष समास में इसमें क्या काम है। तत्पुरुष समास की हमने बात करी, ये छह प्रकार के होते हैं, ठीक है। अब ये छह कौन कौन से होते हैं, अभी हमने कारक चिन्ह पढ़े थे आठ, आठ कारक हमने पढ़े थे। आठ में से जो ये पहला वाला है कर्ता कारक को और लास्ट वाला संबोधन कारक को, इन दोनों को हटा देते हैं, ठीक है। जो तत्पुरुष समास है उनमें से जो है कर्ता कारक और संबोधन कारक को हटा के तत्पुरुष समास नहीं, मतलब इन दोनों में जो है तत्पुरुष समास नहीं बनता है, आपको ये याद रखना है, ठीक है। पहला वाला और लास्ट वाले में नहीं बनता। बचे कितने, आठ में से दो गए तो छः बच गए, इन्हीं छः में जो है तत्पुरुष समास बनता है। तो अब हमें इनको एक एक करके पढ़ना है। तो इसी तरीके से जो आप यहाँ पे देखेंगे तत्पुरुष समास के छह भेद होते हैं। पहला भेद जो आ गया कर्म तत्पुरुष समास, क्योंकि पहला कर्ता था, कर्ता में तो बनता नहीं है समास, है ना, तत्पुरुष समास। तो दूसरा नंबर पे क्या आता है, कर्म तत्पुरुष समास, ठीक है। तो अब इसको हम समझेंगे।
कर्म तत्पुरुष समास होता पहला, छह छह प्रकार होते हैं ना तत्पुरुष समास के, उसमें पहला जो होता है वो है कर्म तत्पुरुष समास। अब इसमें क्या है देखो, तत्, कर्म तत्पुरुष समास क्या होता है, जिसमें कर्म कारक की विभक्ति को का लोप हो उसे कर्म तत्पुरुष समास कहते हैं। अभी हमने क्या पढ़ा, कर्म तत्पुरुष समास क्या होता है। अब आप यहाँ पे देखेंगे कर्म तत्पुरुष समास में अभी हमने क्या समझा, इसमें क्या आ रहा, को विभक्ति चिन्ह आ रहा, आ रहा नहीं आ रहा है, तो इसी में यही तो कहा गया है, तत्पुरुष समास में यही तो कहा गया है जिसमें क्या को का लोप हो जाए वही हमारा तत्पुरुष समास बनेगा। अब आपके पास क्वेश्चन कैसे बनेगा वो देखो, आपके पास पूछा जाएगा कि गगनचुंबी में कौन सा समास है, और आपके पास ऑप्शन आ जाएगा कर्म तत्पुरुष समास, कर्ण तत्पुरुष समास, संप्रदान तत्पुरुष समास या अपादान तत्पुरुष समास, ऐसा आपके पास ऑप्शन आ जाएगा। तो आप क्या करोगे, आप गगनचुंबी का क्या करोगे, विग्रह करोगे। विग्रह करोगे तो आप कैसे बोलोगे इसको, गगन को चूमने वाला, ऐसी बोलोगे गगनचुंबी। तो तब आपको यहाँ पे दिख रहा है को विभक्ति चिन्ह आ रहा है, को विभक्ति चिन्ह को आपने लोप करना है, मतलब ये गगनचुंबी बना कैसा है, इसमें को का लोप हो रखा ना, तभी तो ये गगनचुंबी, गगन को चूमने वाले को क्या बोलते हैं, गगनचुंबी। तो को का जिसमें लोप हो रखा है, यही तो बोल रहा है, उसी को तत्पुरुष समास कहते हैं, कर्म तत्पुरुष। तो इसमें को का यहाँ पे क्या लोप हो रखा है, तभी तो ये गगनचुंबी बना। तो आपके दिमाग में आना चाहिए क्या है, कर्म तत्पुरुष समास है। आपको क्लियर हो गया। एक और एग्जाम्पल बताता हूँ, आपको दे दिया जेब कतरा, क्या लिखा है बताओ भाई, जेब कतरे में कौन सा समास है, और आपको ऑप्शन दे दिया कर्म तत्पुरुष समास, करण तत्पुरुष समास, संप्रदान तत्पुरुष समास या अपादान। तो आपका आंसर क्या होगा, आपने सबसे पहले इसका समास विग्रह करना है। विग्रह क्या है, कैसा होता है, जेब को कतरने वाला, उसी को तो बोलते हैं जेब को कतरने वाला, ऐसे लिखोगे इसको कतरने वाला, ऐसी होता है। जेब कतरा किसको बोलते हैं, जेब को कतरने वाला। तो जब आपने इसका विग्रह करा तो इसमें आ रहा है को, तो जब आपको इसमें देखेंगे को आ रहा है तो आपका दिमाग में चलना चाहिए तो कर्म तत्पुरुष समास है, तो इसका लोप हो रखा है, मतलब जेब को कतरने वाले को इन्होंने क्या बोला है, जेब कतरा बोला है, तो को का इसमें लोप हो रखा है इसीलिए जेब कतरा बना। तो जब क्या है, यही तो डेफिनेशन है, जिस कर्म कारक की विभक्ति को का लोप हो उसे कर्म तत्पुरुष समास कहते हैं। तो इस तरीके से जेब कतरे में क्या हो जाएगा, कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा। एक दो एग्जाम्पल और लिखते हैं, जैसे मैंने लिखा रथ चालक, मैंने क्या लिखा, रथ चालक, तो इसको क्या बोलते हैं, इसका आप विग्रह क्या हो गए, रथ को चलाने वाला। तो को का को इसमें आ रहा है, को विभक्ति चिन्ह का लोप हो रखा है, तो रथ चालक में कौन सा है, कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा। आपको क्लियर हो रहा नहीं हो रहा। एक और देखते हो, मुंह तोड़, मैंने बोला मुंह तोड़, तो मुंह तोड़ से आप क्या समझेंगे, मुंह को तोड़ने वाला, ठीक है, ठीक है, तो आप समझ जाएंगे मुंह तोड़, मुंह को तोड़ने वाला, को का इसमें क्या हो रहा है, लोप हो रहा है, तो मुंह तोड़ आ गया।
यश प्राप्त, यश को प्राप्त, ठीक है, जो यश को प्राप्त हो, को का लोप हो रहा इसलिए यश प्राप्त हो रखा, यश प्राप्त आ रखा, ठीक है। चिड़ी मार, मैंने लिखा चिड़ी मार, तो चिड़ी मार को क्या बोलेंगे आप, इसका विग्रह चिड़िया को मारने वाला, ठीक है। तो इसमें को का लोप हो रखा इसीलिए तो इसको चिड़ी मार बनाया है, शॉर्ट बनाया है, समझ रहे हैं। तो चिड़ी मार, इन सब में क्या है, जितने भी मैंने अभी तक एग्जाम्पल दिए सब में कर्म तत्पुरुष समास हो जाएगा। तो पहला आपको क्लियर हो गया, तत्पुरुष समास कितने प्रकार के होते हैं, छह प्रकार के होते हैं। पहला कौन सा है, कर्म तत्पुरुष समास, वो आपको अच्छे से क्लियर हो गया। इसके बाद चलते हैं दूसरा, दूसरा होता है कर्ण तत्पुरुष समास, ठीक हो गया। दूसरे क्या होता है, कर्ण तत्पुरुष समास। इसमें क्या है, जिसमें कर्ण कारक की विभक्ति से का लोप हो उसे कर्ण तत्पुरुष समास कहते हैं। किसका लोप, इसमें से का लोप होगा, क्योंकि अभी तो हमने पढ़ा कर्ता ने कर्ण को कर्ण से, ठीक है, कर्ता ने कर्म को कर्ण से, तीसरे नंबर पे आ रहा कर्ण से, तो कर्ण में क्या आ रहा है, से का लोप हो जाएगा, ठीक है। अब आपको एक दे दिया इन्होंने हस्तलिखित। अब आपने क्या करना, ये शब्द दे दिया। अब बताएंगे हस्तलिखित में कौन सा समास है भाई, आपको दे देंगे ऑप्शन कर्ता, कर्म और कर्ण, संप्रदान। तो आपको क्या बताना है, हस्तलिखित। तो आप क्या करेंगे, इसको विग्रह करेंगे। हस्तलिखित को आप कैसे बोलेंगे, हस्त को लिखित ऐसे करेंगे इसको, नहीं, हस्त से लिखित मतलब हाथ से लिखना, लिखा हुआ, वैसे तो बोलेंगे हस्तलिखित। तो हस्त से लिखित मतलब हाथ से लिखित, तो इसमें क्या आ रहा है, से आ रहा है। क्या आपको इसमें को लग रहा है, हाथ को लिखित ऐसे बना सकते नहीं ना, तो आप इसको यही बनाएंगे हस्त से लिखित, हाथ से लिखित। तो आपको लग गया इसमें से विभक्ति चिन्ह आ रहा है, तो से किस में आता है, कर्ण में आता है। तो आपके दिमाग में सीधा सीधा आना चाहिए कि इसमें से का लोप हो रहा है, तो मतलब इसमें क्या है, कर्ण तत्पुरुष समास है। क्लियर हो गया हस्तलिखित में, ठीक है, कर्ण तत्पुरुष समास। एक दो और एग्जाम्पल देता हूँ। मैंने लिखा मन चाहा, क्या लिखा, मन चाहा। तो अब आपको बताना इसमें कौन सा समास है, ठीक है। तो आपके ऑप्शन क्या है, कर्म तत्पुरुष समास, कर्ण तत्पुरुष समास, संप्रदान तत्पुरुष समास, अपादान तत्पुरुष समास। तो आपने क्या करना है, इसका मन चाहा को आपने क्या क्या विग्रह करा, तो आपको क्या बोल, क्या कैसे बनाएंगे इसको, मन चाह मतलब मन से चाहा, मतलब मन चाह मतलब मैंने चाहा मन चाह शादी हो जाए, मन से जो चाहा है उसी को तो बोलते हैं मन चाहा, ठीक है, मन से जो चाहा है, ठीक है। तो मन से चाहा आ रहा है तो से इसमें आ रहा है, तो आपको क्लियर हो गया ये कर्ण तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। मैंने लिखा शोकग्रस्त, क्या लिखा मैंने, शोकग्रस्त। तो बताओ शोकग्रस्त में कौन सी, कौन सा समास हो जाएगा, तो आप कैसे बोलेंगे इसका विग्रह, शोक से ग्रस्त है जो, तो से आ रहा है तो से का मतलब आपको पता चल गया कर्ण तत्पुरुष समास। इसीलिए मैंने पहले इनको डिटेल से आपको चिन्ह भी बताए थे, ठीक है।
आपको एक और रस भरा, मैंने लिखा रस भरा में कौन सा समास है, तो आप क्या बोलोगे? रस से भरा, तभी तो वो रस से भरा, रस को भरा बोलेंगे इसमें नहीं ना, आप रस से भरा ही बोलेंगे। तो जब इसमें से आएगा तो आपको क्लियर हो जाएगा इसमें कौन सा है, कर्ण तत्पुरुष समास। क्लियर हो रहा नहीं हो रहा है? चलिए तो आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं, ज़्यादा करेंगे तो आपको पजल्ड हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ तक हम रखते हैं आज कर्ण तत्पुरुष समास हमने जान लिया है और कर्म तत्पुरुष समास, दो समास हमने जान लिए हैं। तत्पुरुष समास के छह प्रकार होते हैं, उसमें से दो प्रकार हमने आज अच्छे से समझ लिए हैं, ठीक है। तो अगर आपको समझ आ गया है, कोई कन्फ्यूजन है, डाउट है, तो मुझे कमेंट कर सकते हैं। अच्छा लगा है लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। Thanks for watching and thank you.